जवानों को जो है ना शहीद करवा दिया और उसकी जो है ना दलाली खाने वाला जो है ना देश का प्रधानमंत्री बना है, हम उससे डरेंगे क्योंकि जनता रखी है चप्पल, जूते उठा करके रखी है अपने हाथ में। मोदी जी आएंगे तो चप्पल से मारेंगे उनके कार्यकर्ताओं को और मरेंगे तो मर जाएंगे, लेकिन इस मोदी सरकार से कह देना चाहते हैं कि तुमको संविधान खत्म नहीं करने देंगे, लोकतंत्र खत्म नहीं करने देंगे। को नौ महीना जेल में रखा है बीजेपी वालों ने। मोतिहारी के हम जो सेंट्रल जेल में रहे हैं, भाजपा की सरकार थी bihar में उस समय 2022 में, तो हम नौ महीने जेल रह के नहीं डरे तो अब क्या डरेंगे इनसे। ये है नरेंद्र मोदी जी और ये है ईडी, ये है पत्नी और ये है पति। तो प्रधानमंत्री जी तो अपनी पत्नी को साथ नहीं रखे प्रधानमंत्री कार्यालय में, लेकिन ईडी को अपने साथ रखते हैं चौबीस घंटा। जिसका मन करता है उसके यहाँ खुश करने के लिए पत्नी को भेजते हैं कि जाओ उसके यहाँ छापा मार के आओ। हिटलर है हिटलर, तानाशाह तो छोटा होता है, वो हिटलर के बाप हैं। हिटलर भी इतना जो है ना वो नहीं था जितना मोदी जी कर रहे हैं। कहते अच्छे दिन आएंगे, सिलेंडर हम 400 में मिलता है 200 में देंगे, पैंतीस रुपए जो है ना लीटर डीजल पेट्रोल होने वाला था, आज साला सौ रुपये पार कर दिया है मोदी सरकार ने। मोदी जी आप सुन लीजिए, आपके लिए एक शेर है, चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी, और मुसाफिर हो तुम भी मुसाफिर हम भी, फिर किसी मोड़ पे मुलाकात होगी। ये देखिए, ये है नरेंद्र मोदी जी और ये है ईडी, ये है पत्नी और ये है पति। तो प्रधानमंत्री जी तो अपनी पत्नी को साथ नहीं रखे प्रधानमंत्री कार्यालय में, लेकिन ईडी को अपने साथ रखते हैं चौबीस घंटा। जिसका मन करता है उसके यहाँ खुश करने के लिए पत्नी को भेजते हैं कि जाओ उसके यहाँ छापा मार के आओ।
आप नहीं डर रहे हैं, ये सब बोल रहे हैं मोदी जी कहीं उठवा लें।
अरे हम काहे डरेंगे, हम जो है ना अंग्रेजों से नहीं डरे, मुगलों से नहीं डरे, तो ये जो काले अंग्रेज से डरेंगे जो दस लाख का सूट पहनता हो और कहता हो कि हम जो है फकीर आदमी हैं। हाँ, पुलवामा में जो है ना हमारे इतने सारे जवानों को जो है ना शहीद करवा दिया और उसकी जो है ना दलाली खाने वाला जो है ना देश का प्रधानमंत्री बना है, हम उससे डरेंगे?
दलाल है मोदी जी।
बिल्कुल दलाली खाए हैं। हम वहाँ के जो है गवर्नर ने क्या कहा, जो है जो सत्यपाल मलिक ने कि हमारी गलती से इतने जो है जवान शहीद हुए, तो जो है ना माननीय प्रधानमंत्री उनको आज हटा दिए हैं अपनी पार्टी से। लेकिन सच्चाई छुपता नहीं है। ये देश जो है इतिहास गवाह है कि जब जब जुल्मी जुल्म करेगा सत्ता के हथियारों से, चप्पा चप्पा गुज उठेगा इनकलाब के नारों से।
अरे तो इतनी बड़ी बड़ी शायरी कहने क्या जरूरत है, फकीर आदमी मोदी जी इतना सीधे साधे आदमी।
आज हमारे आज हमारे नेता आदरणीय Rahul Gandhi जी मोहब्बत की दुकान खोले बैठे हैं और उस जो है मोहब्बत की दुकान से इतनी जलन हो रही है कि जगह जगह ईडी और सीबीआई को भेज रहे हैं। हम उनसे कहना चाहते हैं कि आपके जो है ना गिदड़भक्की से हम लोग डरने वाले नहीं, हम लोग कांग्रेसी हैं। अंग्रेजों को भगा दिए तो आप कौन सी बड़ी चीज़ हैं? आपको तो हम चाहें तो चौबीस घंटा में उखाड़ के फेंक दे, लेकिन भारत के संविधान को हम लोग मानने वाले लोग हैं। लेकिन ये rss के लोग और ये लोग जो है विचारधारा के लोग देश के लोकतंत्र को खा रहे हैं।
अरे तो खा रहे हैं तो जनता उनको वोट दे रही है ना। वो पहले 2014 में आए, फिर 19 में आए, 24 में फिर आएंगे।
कहाँ से वोट मिल रहा है उनको? तो उनको तो इलेक्शन कमीशन जिता रहा है ना।
एक एक जो है ना ट्रक जो है ना ईवीएम जो है ना पकड़ा जाता है, कहाँ से पकड़ा जाता है? इलेक्शन कमीशन के बाप के घर से आया है ईवीएम, और वो कहता है कि जो है मेरा ईवीएम नहीं है, तो ईवीएम कहाँ से आ गया? भाजपा के बड़े बड़े मंत्री के होटलों में इलेक्शन कमीशन के अधिकारी जाके अय्याशी करते हैं, दुनिया जानती है। तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर सवाल उठता है कि 2024 में लोकतंत्र का अगर चुनाव करवाना है तो बैलेट पेपर से करवाइए। जब हम पाँच साल तक 400 का सिलेंडर 1300 में ले सकते हैं, तीस रुपये का दूध साठ रुपये में ले सकते हैं, अस्सी रुपये का जो है ना करुआ तेल 200 में खा सकते हैं, तो हम छः महीना इंतजार नहीं कर सकते कि भाई काउंटिंग ईमानदारी से हो। लेकिन देश की जनता के वोटों के साथ भी खिलवाड़ इस देश में हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट के चार जजों ने आकर के कहा कि हमको न्यायपालिका में ढंग से काम नहीं करने दिया जाए, हम पे दबाव है। तो जब सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं जो है ना सुरक्षित हैं, विपक्ष के जो नेता हैं उन पे सीबीआई ईडी का दुरुपयोग करके रात दिन परेशान कर रहे हैं, तो आने वाले समय में ये देश में जो है ना चुनाव नहीं होगा, ये देश में तानाशाही वाली सरकार आ जाएगी। इसीलिए हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं।
तानाशाह है मोदी जी।
हिटलर हैं हिटलर, तानाशाह तो छोटा होता है, वो हिटलर के बाप हैं। हिटलर भी इतना जो है ना वो नहीं था जितना मोदी जी कर रहे हैं। विपक्ष के जो है ना नेताओं को इतना कोई जो है ना डराता धमकाता है जी। अटल बिहारी वाजपेयी,
तो डर काहे रहे हैं? सीना टांग के खड़े रहिए, बोलिए, भेज दीजिए ईडी सीबीआई, डर क्यों रहे हैं आप लोग?
अरे नौ सालों में तो, तो भेज ही रहे हैं हम लोग, नौ साल से नहीं डरे हैं, तो अब तो छः महीने में वो जाने वाले हैं, तो अब क्या डरेंगे भाई। लेकिन सवाल यह है कि देश के लोकतंत्र में अगर आप आवाज़ नहीं उठाएंगे, फौजी के हाथ में दे रहे हैं कि आप जाके प्रचार कीजिए। क्या बीजेपी के जो है ना कार्यकर्ता की अब जो हिम्मत नहीं रही जनता से वोट मांगने जाने की, क्योंकि जनता रखी है चप्पल जूते उठा करके रखी है अपने हाथ में कि मोदी जी आएंगे तो चप्पल से मारेंगे उनके कार्यकर्ताओं को। पूछिए कैसे, कहते अच्छे दिन आएंगे, सिलेंडर हम 400 में मिलता है 200 में देंगे, पैंतीस रुपये जो है ना लीटर डीजल पेट्रोल होने वाला था, आज साला सौ रुपये पार कर दिया है मोदी सरकार ने।
तो डंका भी तो बच गया दुनिया में,
ऐसा डंका क्या बज गया कि अमेरिका का राष्ट्रपति जाके बोला जो है ना कि हमको जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करने दिया गया। तो ये जो है ना डंका बजने वाली बात है। अरुणाचल प्रदेश में जो है ना चाइना घुस गया है, लद्दाख में चाइना घुस गया है, चाइना के जो खिलाफ मुंह में से आवाज़ नहीं निकलता है, लाल आँख नहीं दिखाते हैं, उनके पास आँख तो है ही नहीं, अंधे हो गए हैं।
लाल आंख दिखाते।
तब न नहीं दिख रहा है कि इंटरनेशनल जो खिलाड़ी के साथ बलात्कार हुआ उस मंत्री से इस्तीफा नहीं लीजिएगा, उस पर सीबीआई ईडी नहीं भेजिएगा। सिर्फ गरीब और ईमानदार नेताओं के ऊपर ईडी ईडी और सीबीआई का दुरुपयोग कीजिएगा।
साजिश है बीजेपी congress के नेताओं की, बीजेपी के नेता सारे दूध के धुले हुए हैं।
अरे भाई साहब, बीजेपी के नेता जो है इतने दूध के धुले हुए हैं कि चार चार जो है ना किसानों को थार से उत्तर प्रदेश में रोन दिया जाता है, लेकिन उनके उनके फादर से इस्तीफा नहीं मांगा जाता। उनके मंत्री जो है ना चिन्मयानंद स्वामी का वीडियो वायरल होता है। अटल जी के समय में जो मंत्री थे, लड़की से मालिश करा रहे हैं, पूरा बदन नंगा है, उनके घर पे जो है ना बुलडोजर नहीं चलता है।
मोदी जी तो तपस्वी हैं।
कुलदीप सिंह जो है ना सेंगर जो है अपने सामने परिवार की जो है ना बच्ची का बलात्कार करते हैं, पूरे जो है ना घर को मरवा डालते हैं, उसके घर पे बुलडोजर नहीं चलता। ये राम राज है और इस राम राज में दलित के बेटी को माँ बाप को अधिकार नहीं अंतिम संस्कार करने के लिए। ये है रामराज। इस रामराज को हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। RSS की विचारधारा को ये देश बर्दाश्त नहीं करेगी और मरेंगे तो मर जाएंगे, लेकिन इस मोदी सरकार से कह देना चाहते हैं कि तुमको संविधान खत्म नहीं करने देंगे, लोकतंत्र खत्म नहीं करने देंगे। तुम एक बार नहीं, हमको नौ महीना जेल में रखा है बीजेपी वालों ने। मोतिहारी के हम जो सेंट्रल जेल में रहे हैं, भाजपा की सरकार थी bihar में उस समय 2022 में, तो हम नौ महीने जेल रह के नहीं डरे, तो अब क्या डरेंगे इनसे? अब तो और हिम्मत मजबूत हो गया है जेल में रह के। जिस जेल में रह के आए उस, उस जेल में महात्मा गांधी भी जेल में गए थे।
मोदी जी ने क्या बोला था 2019 में कि सबको जेल के मुहाने में ले गए हैं, एक बार फिर जिता दो जेल में डाल देंगे सबको, अभी बहुत लोग जाएगा जेल में।
जेल में जाएंगे तो जाएंगे, लेकिन अंग्रेजों के जो है ना समय में भी लोग जेल गए थे, गोलियां खाई थी, फांसी पर चढ़ गए थे, लेकिन देश को आज़ाद करा दिए थे। फिर हम जो है ना आज़ादी, फिर हम जो है ना गुलामी की तरफ जा रहे हैं। बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है, महंगाई इतनी बढ़ गई है, भुखमरी इतनी बढ़ गई है, देश में नफरत का माहौल है, भाई भाई को मारना चाहता है। तो इस जैसा देश नहीं चाहिए। देश में हमारे नेता Rahul Gandhi जी का जो मोहब्बत की दुकान जो खोले हैं, हिंदू muslim सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, ऐसा देश हम बनाना चाहते हैं।
बीजेपी वाले कह रहे कुछ महंगाई नहीं है, पहले सब भ्रष्टाचार होता था तब महंगाई लगती थी, अब सब संपन्न हो गए।
तो मोदी जी से हम कहना चाहते हैं कि आप दस लाख का सूट क्यों पहनते हैं? आप भी आम आदमी की तरह जो है ना सौ रुपये का जो है ना कुर्ता पैजामा पहनिए, तो हम जानेंगे कि हाँ आप जो है ना ईमानदार प्रधानमंत्री हैं। अपने लिए जो है ना ग्यारह हज़ार जो है ना करोड़ का हवाई जहाज़ खरीदते हैं, लेकिन देश में जो है ना किसानों का जो कर्जा माफ़ नहीं करेंगे। ग्यारह लाख जो है ना करोड़ का जो है ना लोन माफ़ कर दिया है चंद पूंजीपति अडानी अंबानी का, लेकिन हमारे देश के जो है ना किसानों का ऋण माफ़ नहीं होगा इनसे। देश के बड़े बड़े जो है ना पूंजीपति अरबों खरबों रुपए लेके विदेश भाग गए, लेकिन जो है ना चौकीदार सो रहा है। ऐसा चौकीदार को हमने देश में दे, दे दिया कि जो है ना जाओ तुम लोग आराम से, सैया भये कोतवाल अब डर का है का
कह रहे चौकीदार के हाथ में मजबूत हाथों में है देश, कुछ होने वाला नहीं है।
नहीं होने वाला है। पाकिस्तान अटैक करता है जो है ना पठानकोट में, और, और देश की जो है ना देश की जो सीबीआई से जांच ना करा करके आईएसआई से जांच कराते हैं। ये हैं देश के प्रधानमंत्री। और बिना बुलाए पाकिस्तान बिरयानी खाने जाते हैं, और बिन बुलाए जो है ना जाते हैं जो है ना चाइना जो है ना चाय पीते हैं, और वही चाय का असर है जो आज अरुणाचल में चाइना घुस गया है।
मोदी जी कह रहे क्यों पड़े हो टक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में।
हम तो मोदी जी से यही कहना चाहते हैं, सरकारें बहुत आती जाती हैं। मोदी जी आप सुन लीजिए, आपके लिए एक शेर है, चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी, और मुसाफिर हो तुम भी मुसाफिर हम भी, फिर किसी मोड़ पे मुलाकात होगी। सरकारें आती जाती रहती हैं, लेकिन जो आप हिटलर शाही रवैया अपना रहे हैं इस देश की लोकतंत्र को, संविधान को मिटाने के लिए, आने वाले समय में आपको ये देश कभी माफ़ नहीं करेगा।